कि सर्ग्रापनून के इस सेशन में आपका स्वागत है आज 20 जून को सर्म लोग रेकॉर्डिंग कर रहे हैं और अच्छी बात यह है कि हमारे साथ में बहुत सारे लोग धिरे-धिरे जुड़ते जा रहे हैं अपनी क्वेरी को शेर करते हैं और आगे एक थॉट मुझे यह आ सबकुछ इन्वेस्टर्स जो हमको पूछते हैं उनको भी इस फ्लैट्फॉर्म पर मतलब साथ में ले और उनके उनके माइंसेट को समझे कि एक्जाक्ली दिमाग में क्या चल रहा था जब स्टॉक को पर्चेस किया या को स्टॉक को देख तो क्या समझने की कोशिश कर रह है और जो इन्वेस्टर्स उनको मिलेगा कि कैसे साइकलोजी को डिवलप करना है तो अंदिस नोट शुरू करते हैं जो करी हमारे पास में आई है मैं स्क्रीन शेयर करना शुरू करता हूं और आप से काड़ेंस देता हूं कि आपको स्क्रीन दिखाई देरी है तो चलिए सब्सक्राइब हमारा और हमको पड़ा-फट जो क्वेरी हैं हमारी जो हमारे ऑडियंस के उसको कवर करना है मैं एक मिनिट या सब पहला क्वेरी जो आया था श्रीराम ट्रांसपोर्ट फिनांस का था तीन मैने के विव के और अभी वह तोड़ा नीचे चल रहा है सब 380 का भाव दिखा रहा है तो क्या लग रहा है सब्सक्राइब और टार्गेट श्रीम ट्रांस का इसका रेशिस्टर्स लेए फंद्रा सो पचास का है यह यह पंद्रा सो पचास को प्सक्राइब तो ही उपर जाएगा अर यह प सब्सक्राइब तो देखिए चलिए स्रीराम ट्रांस्पोर्ट पिनास फंद्रा सो पचास के उपर बाइंग बनती है अभी सर ने जो बताया उसका मुझे इंटर्प्रेटेशन मेरे समझ में यह आ है कि स्टॉक जो है रेंजबाउंड है और इसलिए सर ने ब्रेकाउट के लिए वेट करने के लिए कहा ह है तो अगर आप उसमें बने रहेंगे तो सकता है कि आपको नीचे का लेवल देखना पड़ जाए और उसके बाद में जब उपर जाए तो नीचे के लिए आपको दिक्कत होगी आपको ऐसा लगेगा कि मैंटर हो गया लेकिन दिक्कत मैसूस होते रहेगी स्टॉक बना रह कि अच्छे söंख अच्छाOut का डुक करेंद्न पकड़ा था लेकिन बाद में फिर एक अग्फिक लिख्सकू के ताइम ऑंते पहले करीग तो आच इसोने पहले व्हरीदा था प्रौिगिंग एगेगा देपर डॉखे मेरा वहीं से गिर रہा है तो अभी से एक हजार सब्सक्राइब दोबर मुखा दिया प्रफिट भूक करने के लिए प्रफिट भूक नहीं किया इसका जो हाई था यह वान वन फोर जिरो का है इसने मनाया दो बार इसना पर सिंट दी अभी स्टाफ है विक्नेस के तरफ जा रहा है तो एक हजार बीस वान जिरो टू जिरो के तो यह स्टाप वीकिर रहेगा पर हो सब्ता है कि यह थासा बहुर के दरफ चले पर यह वान जिरो टू जिलो को ऊपर रहा तो यह स्टोप स्टाप श्रॉपर रहे दिए पर लेकिशान से इनका बाइन को थाइसो आइस अबहां डिए अबूग्स कर दिए अभी इसका अभ कुछ जवाब मिला होगा हम लोग नेक्स टॉप पे जाते हैं सर मुथूट फिनांस 1472 का भाव दिखा रहा है मुथूट का 1465 मतलब करीब करीब अभी इसी रेवल के आसपास है इन्वेस्टर ने बाइंग किया हुआ है इसने ब्रेकाउट दिया था इसा दिक्क्या आ रहा है अभी 1470 क्या लग रहा है अभी प्रैस है अलमस्ट माइंग प्रैस करी है यह स्टॉप जाएगा अगर उसको ब्रेक करता है तो फिर इसमें बड़ा मुमेंट आए है जो मुमेंट है वो कंशनों तीन चाहसों बंदर पंदिमेंगा अधर्वाइग इसके सब्सक्राइब अगर इनको ब्रॉप लेकर चलना चाहिए अभी तेरा सो बीस तो काफी नीचे हो जाएगा सब्सक्राइब लेकिन अगर होल्ड करना है तो चौदा सवस्ती के उपर में एक अच्छा बड़ा मुमेंट आएगा उसके लिए होल्ड कर सकते हैं सब्सक्राइब करते हैं सब्सक्राइब को जब तक यह सब चीजे रूज जो है रूज के लिए हमारे जो अलग लग सेशन होते हैं आप उसमें भी आ सकते हैं और आपको कोई अच्छी किताबे मिलती तो उसको पढ़ सकते हैं सब्सक्राइब असी रुपे के आसपास जो है लिया हुआ है इन्वेस्टर ने एक बार ऊपर जाके करीब करीब 90 का लेवल दिखा चुका है दो बार राधर उस लेवल के असपास गया और वहां से पर टोड़ा सा रिट्रेस कर रहा है त्रेंड सार उपर के तिरफ लग रहा है अभी भी स्टॉक का तो तो क्या लगता है कि क्या करना चीए गजिए गाया यह 95-97 तक जा सता है उसके उपर जाना वह श्कुरें अभी लिए जो इन्होंने वीवांगा है जाडिव प्रिमांस अध्री मुद्व लिए लिए इन्जा इन्जा प्लस बन रहा है वह सिस्ट प्लस बन रहा है तो श्क्टलस श्क्राइब टारिए निटिए तो यह यह कै इसकल बनता है किта जूलिए यह घर चुछ आथा अनुने बनता तो पर सब्सक्राइब करते हैं तो पर नेक्स टॉक पर आते हैं रतन इंडिया आइटिंक 26 रुपे के आश्कास का बाइंग है इंवेस्टर का और करेंटी 30 रुपे पर ट्रेड कर रहे है स्टॉक में कंटिनियूसली अपर सर्किट लगते जा रहा है साड़े चार रुपे के लिवल से स्टॉक में तेजी चालू करी थी और करते करते एक बार इसके बाद में नेक्स टॉपेज लिया था स्टॉक ने करीब करें अठरा से 20 रुपे के आसपास और फिर बाद में जो इसने 16 रुपे से फिर से चालू करी है तो फिर रुका है 22 के आसपास और अब जाके रुका है 30 के आसपास तो सेर क्या लग रहा है भी इस टॉक में इस प्रैस में एंटर नहीं करना चींग अगर एंटर करते हैं दने टील वे गेम उप्लोट्री तो सब्सक्राइब यह निचे आए अगर यहां एंक्टी करना है तो फार्गेट इस यहां पर बताना मुस्किले कि इस टॉक एक पर शुका है वह यह कितना उपर तो इससाब से इसमें एंटर नहीं करना चाहिए इस टॉक को छोड़ दाना चाहिए और अगरेट करना चाहिए यह जब 20 पर तक निचे आएगा तो वहां कि इन्वेस्टर ने एंटर कर लिया है तीन साल का उनका होराइजन है पचास का टार्गेट है अरड़ी 26 पे लिया ह सब्सक्राइब करना है उपर जाता है तो फिर देर बढ़ाते जाए लेकिन अब प्रेलिंग सब्सक्राइब लगाएंगे इस बोलना बहुत मुश्किल है एक मेरे इसका अगर लगाना तो ट्रेलिंग सब्सक्राइब लगा सकते हैं और जैसे उपर जाएगा तो ट्रेलिंग सब्सक्राइब कर सकते हैं और अब पूछ रहे हैं कि क्या लेवल लग रही है दो मैने में अब अब इस सब्सक्राइब बना रहा है उसी सब्सक्राइब अब सब्सक्राइब कर रहा है अभी लिया हुआ है एटीवन पे और अभी जो ट्रेड कर रहा है कर रहा है करिक पर बुर्सी रेवल के आसपास में 75-75 पर ट्रेड कर रहा है तो सब्सक्राइब सब्सक्राइब कर रहा है तो क्या लग रहा है काउंटर वैसे दिख रहा है लेकिन देरे-देरे एक बेज बना बना के उपर जाने की कोशिश तो कर रहा है इसका स्टॉप्लस से सब्सक्राइब रखे इसमें वह उपर जाने की है रही है थीक है राइट नेक्स टॉप्ट जो है साड़ा एनरजी इन्वेस्टर ने लिया था आइटिंक पर लिया हुआ और चल रहा है वह वहीं चल रहा है शिक्स-थर्टी याज पास ही चल रहा है तो एक अच्छा मोमेंट उपर देखके आया हुआ स्टॉप और अभी रीसेंट में तीन चार दिन से कंटिनेंस से गिर रहा है कि टिर्व यह नियुटी ने कटिने में धाट स्टाङए शयू आए उपर लाख्यानेट कि ऐस तो ने खेर दो नहीं है शी oc तो भूर असघ्य और आयगी से सक्क Оरण इस लिएव सक्याक्टपते है शल्कतवा अनक शेए में पा जाए-पकम जो पूर दिन इंवेस्टर ने पंदरा सो के अस-पस लिया हुआ है तीन से मेने का व्यू पूचा हुआ है चादा सो चाते अभी चल रहे हैं इसका जो प्रेंड है अभी यहां से विपता है यह कंशन इसका जो फॉल आएगा आहनीड चे का प्रेंड सापे समय वे खानओ रहे हैं और यह कंशन हुआ यह पूर सना जो कर दान ऑक्रना को वांसे मुए सूर रोबिता मूद अभी उनट्ट्रीव ट्ण। तो उपर प्रोज देता है तो ये स्टॉपिट अप्रिट ना जाएगा तो ये शिकर पर दिया में तो नेक्स टॉप ले रेते हैं दीपक फटिलाइजर इतने में लिगा हुआ है तीन सो दस पहले हुआ है तीन मेने के व्यूट के साथ 310 में लिए वारा है तो ये अधी बंगों प्रॉपिट में है अधी में होड़ना चाहिए क्यों फट्लेजर स्टाफ के अलबारिश सभी रेनी सिजन आ रहा है उसके स्टाफ को सास्ता मुमें द्राइगा और स्टाफ भी हाई बनाके ये 480 तक हाई बनाया है आई बनाया है ब सब्सक्राइब करें तो 380 के साथ होल्ड करें 50 रुपीज नीचे का स्टाफ लॉस है 310 पे लिया हुआ है और आगे उपर का लेवल दो तीन मैंने में दिखाई दिये सकता है तार्गेट सर्कुछ तर्गेट बहुत बड़ा नहीं है मतलब यहां से लक्ष्मी ऑर्गैनिक लक्ष्मी केमिकल ताइटिंक वीचनली इस चार्ट में बहुत जादा पुछ देखने नहीं मिल रहा है अभी थोड़ा सा ज्यादा समय हुआ नहीं है और लिया हुआ है एग तर्गेट फिर रहा है आइट यह तो पांच में अभी दोसुट अच्छिस चल रहा है इस टॉप में चार्ट बिल्कुल नहीं है चार्ट भी नहीं डेटा गिनी इस अनल सिस्ताने के लिए दुट शेये वह इन्पूट अपी पास हैं उससे इसके पादर भीव दना तो यह तो यह थे आज की क्वेरी अगर आपके दिमाग में को इस टॉक अपड़ी वीक है तो डेफिनेटली बताएं तो लगाते हैं और दूसरा मुझे आपको गोल्ड और शिल्वर पे भी आपसे व्यू देना था कि गोल्ड क्या लग रहा है गोल्ड बीस को में लगा के अगर आपके साथ गोल्ड बीज जो है अगर आपकी चाट पर लगा सकते हैं तो आपको देखेगा और गुल्ड के बाद में सिल्वर जो है लेकिन उसके लिए अपको अब कमोडिटी का चाट देखना पड़ेगा तो शाद आपके सामने अभी चार्ट होगा नहीं सिल्वर इस द्रेंग का भी क्यास पर चला है 736.30 इस पर आपन बाइक आसा या अगर श्राचा निचे का कल मिलता है 730 31 तक तबी आपन बाइक कर सकते हैं इसका प्रगेट रहेगा और गाए 750 760 यह रहेगा टार्गेट इसमीट का और इसके जो स्टॉपनोंस रहेगी बीगी इस व तो करेंट रेट पर ले सकते हैं और 758 का तरगेट रहे गाएंट रहें आप सब्सक्राइब से निफ्टी का विव इस वीक का कि इस वीक का दिश्तिका व्यूए कि अभी बुली स्टेंट पर हैं कि का अब आपकों बाद करते में स्कॉर्ट फिलर में लिफ्टी अगर 15600 उसके निचे आता है तो निफ्टी कोगा अध्राइट निफ्टी पुराना हाई है वहां के निफ्टी आने की पुरी तांसे से पन्राज़ा यूएस मार्केट कल के दिन में करीब-करीब 600.00 माइनस बंद है आपको ध्यान में होगा तो सोमगार को इसका रियक्षिर अपने मार्केट में दिख सकता है खुलते साथ नीचे कुल एक बार निचे कुल जबता है फंद्राज़ाज़ा फंद्राज़ाज़ा इसने निचे मे और पंद्राज उसके निच्स यह रहे फंद्राज़ाज़ा चार्ट लगाया मैंने ऐसे चार्ट के मुझे बिलकुल मजा नहीं आ रहा है तो पुरा लाल ही लाल देख रहे है चार्ट को बाहिंग बहुत कम देख रहे हैं और शेलिंग बहुत है क्या लगता सब्सक्राइब को देखते हैं कैसा ट्रेंड है और मतलब एक ट्रेंड के हिसाब से और सपोर्ट रेजिस्ट्रेंस अगे सपोर्ट भी अटलीस मालूम पढ़ जाए अभी करेंट्ली गोल्ड भी चल रहा है 41 क्या स्वार्टी पॉर्टी पॉइंट नाइन सिस्क तो अगर हम बात करें गोल्ड को रूपी टम्स में 46,000 का असपास का लेवल देख रहे हैं अगर यह 38 आता है तो उस हिसाब समझ रखता है कि वापिस से यह 43,000 का लेवल दिखा सकता है रूपी टम्स में यह मैं अप्रोग्जिमेट बोल रहा हूं प्रिसाइस लेवल मेरे सामने है ने कुछ किया नहीं है बड़ एक अप्रोग्जिमेशन ऐसा लग रहा है कि अगर 39 का भी यह दिखाता है तो अल्मोस 43,000 तक गोल्ड फिर से आना चाहिए ठीक है व्यू आप ल और हमारे दर्शुकों से आओ द्लिश्याओंगा की हमारा इंवस्मेंट है साथ्मेश्ट रहां लोगों का इंवस्मेंट हो सकता तो हमारा ऑपसी तो पिर हम घर बहू है कि आपके जो रिस्क1 है कोई कमी नहीं है रोज आती है लेकिन अपने गोल्स को और अपने फॉट्स को एक बार प्रॉपरली अगर आपने रिविजिट करके रिवीव करके काम किया तो आपको दिक्तत मार्केट में नहीं जाएगी इसी के साथ सर इस नोट पे मैं मेरे तरफ सेंड करना चाहता हूं आ देखना है तया इट नहीं करते है क्या छोड़ दीट खोड़ दीजिए आपने कहां कि मार्केटी सुल अपयचिन जी करना है को तो इसको हआग्या था जालना है त्टाइट शी ना नहीं समय पाता है क्यों इस ऐसे लिए जो आपको शप्रकर करता है। एक प्रस्ट करते हैं शुब लिए इस प्रस्ट करते हैं तो यह शुब आप एक्सपर्ट करते हैं। अब तरीके से सिखिए शिखने बद करिए एक इसे आच्छे एक इसे बास में इतना बोना चाहिए चाहिए अधिक तैंक यू सो मच काफी समय आपका आगे मिलते हैं बात करते हैं सब्सक्राइब तैंक यू सो मच